हिंदी का थोड़ा आनन्द लीजिए, मुस्कुराईए हिंदी के मुहावरे बड़े ही बावरे है खाने पीने की चीजों से भरे है कहीं पर फल हैं तो कहीं आटा डाले है कहीं पर मिठाई हैं, कहीं पर मसाले है चलो फलों से ही शुरू करते हैं एक-ए-कर सबके मज़े लेते हैं यहां आम के आम और गुठीयों के भी दाम मिलते हैं कभी अंगूर खटे हैं तो कभी खर बुजे को देखकर रंग बदलते हैं कहीं दाल में काला है तो कहीं किसी की दाल ही नहीं गलती है कोई डेर्ट चावल की खिछडी पकाता है तो कोई लोहे के चने चबाता है कोई घर बैठा रोटियां तोड़ता है कोई दाल भात में मुसरचंद बन जाता है गरीबी में जब आटा गीला होता है तो आटे दाल का भाव मालूम पढ़ जाता है सफलता के लिए कई पापड बेलने पड़ते हैं आटे में नमक तो चल जाता है पर गिहूं के साथ घुन भी पिस जाता है अपना हाल तो बेहाल है ये मुह और मसूर की डाल है गुर खाते हैं और गुलगुले से परहेच करते हैं और कभी गुर का गोबर कर बैठते हैं कभी तिल का तार, कभी राई का पहार बनता है कभी उट के मुह में जीरा है कभी कोई जले पर नमक छड़कता है किसी के अभी दूद के दात नहीं तूटे हैं तो कहीं यहाँ पर दूद के धुले हैं कोई जामुन के रंग सी चमडी पाके रोई है, तो किसी की चमडी जैसे मैदे की लोई है, किसी को छटी का दूद याद आ जाता है, तो कहीं दूद का जला छाच को भी फूख फूख पर पीता है, तो फिर बस दूद का दूद पानी का पानी हो जाता है, शादी तो बूरे के वो लड़ू है जो खाए वो भी पच्चताए और जिसने नहीं काए वो भी पच्चताते हैं पर शादी की बात सुन सब के मन में लड़ू फूटते हैं और शादी के बाद किसी के दोनों हाथों में लड़ू होते हैं कोई जलीबी की तरह सीधा है, कोई तेडी खीर है, तो किसी के मूँ में घी शक्कर है, यहाँ पर सबकी अपनी तकदीर है, कोई चाय पानी करवाता है, तो कोई अपने मतलब के लिए मक्खन लगाता है, और जब छपपर फाड़ कर कुछ मिलता है, तो सभी के मूँ में पानी आ जाता है भाई अब कुछ भी हो घी तो आखिर खिचडी में ही जाता है जितने मूँ हैं उतनी बाते हैं मुफ्त की मलाई सभी खाना चाहते हैं सभी अपनी अपनी बीन बजाते हैं पर नकार खाने में तूती की आवाज कौन सुनता है सभी बहरे हैं बावरे हैं ये सभी हि हिंदी के मुहावरे हैं ये अजब गजब मुहावरे नहीं बुजर्गों की अनुभवों की खान है सच पूछो तो हिंदी भाषा की जान है